कांग्रेस अपना कितना भी जोर लगा ले, सरकार बनेगी तो बीजेपी की बनेगी यहाँ पर।
तो भाई साहब किसकी सरकार बनते हुए दिख रही है आपको राजस्थान में?
देखिए, राजस्थान के अंदर सरकार तो वैसे बीजेपी की ही बननी चाहिए। विचारधारा की बात करें हम लोग तो ज़्यादातर अभी जो यूथ भी है वो सब बीजेपी की विचारधारा से ज़्यादा एग्री करता है। तो आ, सरकार तो बीजेपी की बननी चाहिए उस हिसाब से, क्योंकि मैं हिंदू हूँ, हिंदुत्व की बात करूँगा। हिंदुत्व का मतलब ये है कि अगर उसके अंदर कोई मुस्लिम भी ये चाहता है कि वो उस विचारधारा से अगर सहमति रखता है तो बिल्कुल बीजेपी का समर्थक है। बाकी यहाँ सरकार बीजेपी की ही बननी ज़रूरी है। और उसके अंदर भी मैं आप लोगों को बताऊँ कि जो वसुंधरा राजे है, मेरे ख्याल से वसुंधरा जी अगर यहाँ का चेहरा नहीं रहती हैं तो बीजेपी के पास में यहाँ पर और कोई चेहरा नहीं है, तो चुनाव सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के नाम पर ही जीता जा सकता है। यहाँ यहाँ की राजनीति यही बोलती है कि मोदी जी के चेहरे पर ही बीजेपी चुनाव जीत सकती है राजस्थान के अंदर। जी।
अगर Sachin Pilot के चेहरे पे लड़ा जाए?
Sachin Pilot के चेहरे पर तो फिर कांग्रेस बनाने की बात कर रहे हैं आप, कांग्रेस अपनी सरकार बनाए तो अब की बार कांग्रेस अपना, जो मेरा एक निजी विचार है कि कांग्रेस अपना कितना भी जोर लगा ले, सरकार बनेगी तो बीजेपी की बनेगी यहाँ पर, क्योंकि यूथ इस चीज़ को समझ चुका है कि इस देश के विकास के लिए सभी राज्यों के अंदर बीजेपी का होना जरूरी है, ताकि पूर्ण बहुमत के साथ में किसी भी काम को करने के लिए बीजेपी को किसी के सहमति की जरूरत ना पड़े अगर पूर्ण बहुमत से सरकार बनती है तो।
दस फरवरी के दिन अशोक गहलोत विधानसभा में बजट पेश करेंगे। वो कह रहे हैं कि युवाओं को ध्यान में रखकर ये बजट
युवाओं में, युवाओं को ध्यान में रख करके क्या बजट पेश करेंगे आप, ये बताइए। आप युवाओं को आ, क्या बोलना चाहेंगे कि मतलब उनको आप पैसा दे देंगे फ्री में, या आप उनको जॉबें कहाँ से लाएंगे? क्योंकि जनसंख्या इतनी बढ़ती जा रही है कि आप अगर आ, दो लाख युवाओं को जॉब दे भी देते हैं तो यहाँ पर तो बीस लाख बैठे हुए हैं, उन अट्ठारह लाख का क्या होगा? वो तो मुद्दा हमेशा से जो चलता आया है वो चलता रहेगा। सच्चाई ये है, अगर आप आ, आप लोग खुद ग्राउंड रिपोर्ट लेना चाहते हैं तो उसकी सच्चाई यही है कि आप इस देश के अंदर, इस देश के सम्माननीय पदों पर बैठे हुए व्यक्तियों के बारे में अगर आप देखेंगे, उनकी छवि देखेंगे, तो जो मोदी जी की छवि है, आज मोदी जी कहीं पर भी जाते हैं, जो कि बीजेपी के हैं, बिल्कुल ये अपने को कहना पड़ेगा बीजेपी के हैं, वो कहीं पर भी जाते हैं तो पहले हमारे देश के प्रधानमंत्री जाया करते थे तो वो और देशों के जितने भी मतलब राजनीतिक आदमी होते थे उनके पीछे उनकी भीड़ में चला करते थे। आज मोदी जी किसी भी देश के अंदर जाते हैं तो वो आगे उनका चेहरा चलता है हमेशा से, मतलब जब से वो प्रधानमंत्री बने हैं वो ही सबसे आगे चलते हुए दिखते हैं हम लोगों को, जो कि इस पूरे विश्व की ताकत बोला जाता है अमेरिका। अमेरिका का राष्ट्रपति भी पीछे चल रहा होता है सबसे आगे।
चलो ये नेशनल हो गया, अपन आते हैं राजस्थान पर। राजस्थान में बीजेपी से चेहरा कौन है मुख्यमंत्री का चेहरा कौन देख, किसको देखते हो?
राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की, राजस्थान अगर आप बीजेपी के अंदर बात करते हैं तो बीजेपी के अंदर बहुत टाइम से चल रहा था लेकिन कभी भी मौका नहीं मिला। जैसे गजेंद्र सिंह जी हैं, उसके अलावा सतीश पूनिया हैं, उसके अलावा सबसे बढ़िया रहेंगे ओम माथुर, जिनको कि कभी भी यहाँ पर मौका नहीं दिया गया।
ओम माथुर।
और मेरे ख्याल से अगर हिंदूवादी विचारधारा की बात करें, क्योंकि बीजेपी से जुड़ने का मतलब जब तक बीजेपी की विचारधारा हिंदुत्व वाली है तब तक बीजेपी के साथ में जुड़े हुए हैं मेरे जैसे लोग।
जिस दिन उनकी विचारधारा बिल्कुल भी हिंदुत्व से हटती हुई हमें दिखाई देगी, हम बिल्कुल बीजेपी का साथ छोड़ देंगे। ना हमें कांग्रेस से मतलब है, ना बीजेपी से। जो हिंदुत्व की बात करेगा उसके साथ में खड़े हुए हैं, क्योंकि जो राम का नहीं वो हमारे काम का नहीं।
पर वोटर सभी धर्म से संबंध रखते हैं, हर किसी कास्ट से आते हैं, हर कोई हिंदूवादी वैसा विचारधारा नहीं रखता अपने आप को, अपने आप में।
देखिए
तो आपको क्या लगता है कि केवल हिंदू के मुद्दे के ऊपर क्या बीजेपी चुनाव लड़ पाएगी और जीत पाएगी?
देखिए मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि बीजेपी ने तो कभी भी खुले तौर पर ये चीज़ बोली ही नहीं है कि भाई हम आ, सिर्फ हिंदुओं को ही साथ में लेकर के चलना चाहते हैं। ये तो एक मुस्लिमों की विचारधारा है, या फिर मुस्लिमों के अंदर भी वो लोग जो पर्टिकुलर उन सियासी गद्दियों पर बैठे हुए हैं, उन लोगों ने ये विचारधाराएं डाल दी हैं कि बीजेपी हमारे किसी काम की नहीं है, बीजेपी हमारे लिए किसी समर्थन में खड़ी नहीं होगी, इसलिए वो लोग कांग्रेस की तरफ झुके हुए हैं। बाकी अगर आप नॉर्मल विचारधारा अगर सभी को बैठा करके समझाया जाए कि जो देश का विकास कर रहे हैं उस तरफ जाया जाए, क्योंकि मेरे को एक चीज़ बताइए, आपने बोला नेशनल की बात छोड़ते हैं अपन लोग राज्य की बात करते हैं, तो राज्य के अंदर सीधा सीधा फर्क पड़ेगा। अगर यहाँ पर बीजेपी बनती है और सेंट्रल के अंदर अगर बीजेपी बैठी हुई है तो यहाँ कोई भी विकास कार्य जो आज कभी गहलोत जी के कारण अटक जाता है, गहलोत जी ने इतना पैसा अभी बर्बाद कर दिया अपनी सरकार बचाने के चक्कर में, जो लोगों को वहाँ होटल में ले जाकर के बैठाया है, वो पैसा कहाँ से आया, वो इनके पास में फंड कहाँ से आया, वो हम लोगों का दिया हुआ टैक्स है, जो हम लोग टैक्स भरते हैं उससे वो लोग इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं। तो बिल्कुल कांग्रेस का तो किसी तरीके से समर्थन नहीं है, बीजेपी ही चाहिए इस राज्य के अंदर।
तो आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि हम चुनाव लड़ेंगे और काफ़ी सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारेंगे। आरएलपी है हनुमान बेनीवाल, वो भी कह रहे हैं कि हम काफ़ी सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारेंगे। तो क्या लगता है कि क्या मामला रहेगा?
देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि राजस्थान की राजनीति के अंदर आप भी इतने सालों से देखते आ रहे हैं कि दो ही पार्टियां बाहुल्य के साथ में चल रही हैं, वो कांग्रेस और बीजेपी। तो सरकार तो बीजेपी की बननी है अब की बार। आपका ऐसा है कि बिल्कुल वो पार्टी पंजाब के अंदर एक तरफा राज करके बैठी हुई है, दिल्ली के अंदर उनका राज है, जाके सेंट्रल गवर्नमेंट चलती है, वहाँ पर उन लोगों की सरकार है। तो बिल्कुल आप पार्टी हो सकता है अपनी 10-15 सीटें 20 सीटें निकाल भी ले, तो उससे बीजेपी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। फर्क पड़ेगा जो कांग्रेस को ही फर्क पड़ेगा, क्योंकि वो लोग जो भी वोट तोड़ेंगे वो कांग्रेस के तोड़ेंगे। बीजेपी को वोट देने वाला आदमी कभी आप आ जाए, आरएलपी आ जाए और कोई आ जाए, वो बीजेपी को ही देगा, वो कांग्रेस को और किसी पार्टी को वोट नहीं देगा, क्योंकि हम लोग विचारधारा के पीछे चल रहे हैं, जिनकी विचारधारा ये है।